हेलो स्टुरेंट्स ओफ क्लास फौर्टूर्ट स्टुरेंट्स आज हम सश्टी में चप्टर शिक्स्टी ने आपका शोशल एंड रिलिजियस, रिफॉर्मस इसके बारे में पढ़ेंगे ठीके बच्चो शोशल मतलब क्या होता है सामाजिक and religious मतलब क्या होता है धार्मिक और reformers मतलब क्या होता है सुधारक यानि के सामाजिक और धार्मिक सुधारक ठीके बच्चो इनके बारे में हम पड़ेगे होता क्या है सामाजीक और धर्मिक सुधारक means हम भारत देश में बहुत सारे धर्म है आपको पता है यहाँ पर विभिन विभिन धर्मों के लोग रहते हैं इसमें क्या है बच्चो वे धर्म आए कहां से है कौन उनके खोज करता है और हर एक धर्म के क्या विशेशता है हमें ध सबस्क्रीजेब करेंगे बच्चों कर दोब है तो यह क्या है भारतिय प्रमपरा यह है ने हमें आप प्लकारण से प्यार करना एनिमल्स ऐनिम्स छिफ से प्यार करने नीए प्लांट से प्यार खहरे करना यंद लीव इन पीस और सांतिपूर्वग रहना हमें किस तरह से किसके साथ क्या रियक्त करना चाहिए कोई भी हर्मों वही हमें यहीं सिखाता है वरियस रिलिजन जो बहुत परकार के धर्म है और विभीन धर्म और प्रैक्टिस्ट इन इंडिया मतलब अलग-अलग तरीके से हमें अभ्यास किया है सिखाने का कुछ भी चीज दे इसलिए भारत को क्या का जाता है धर्मों की भूमी भी कहा जाता है और बच्चों आगे इसमें पड़ते हैं रिलिजियस लीडर्स एंड ठिंकर्स जो धर्मिक नेता हैं और विचारक हैं उनके बारे में पढ़ेंगे हिंदू इस वन ओफ दा इसलिए यह केवल और एक मात्र ऐसा धर्म है विच गो डॉस नौट है वे फाउंडर जिसका कोई खोज करता एक पर्टिकुलर व्यक्ति नहीं है बच्चों धर्म ही एक ऐसा मात्र धर्म है जिसके खोज किसी व्यक्ति नहीं किया यह अपने आप से धर्मा हुआ धर्म हैं विच्वास करते हैं इन अवतार में और इनकर्णेट्स अवतार्ण में ओफ गोड ऑन दा अर्थ यानिकि प्रत्वी पे जो है वो भगवान के अवतार के रूप में किसी का भी जन्म होआए ऑग्जापल के लिए अगर हम देखे लोड राम यानिकि राम जी राम और रोर क और किष्ण किसे किविश्ण के वतारते यानि कि जो भगवान है भगवानी अपने अवतार को यहां पर भेजते हैं वेदों में बहुत सारी जानकारी हिंदु धर्म के बारे में मिलती है पुपनिशद के उपनिशत कितने हैं हमारे 18 हैं भगवत गीता जिससे हमें पूर्ण ग्यान की प्राप्ति होती है इटीसी एंड और टू ग्रेट एपिक्स और दो इनके अलावा महाकावे हैं कौन-कौन से रामायन जिसमें पूरी राम के बारे में और राम का वित्रनता सब कुछ मिलता है र पूरेट विचारा के महान विचारा के लाइक जैसे आदी संक्राचारे दयानन सरस्वती एंड़ स्वामी विवेकनन इस पेड हिंदू उन्होंने बहुत ज्यादे स्पेड मतलब फैल आया हिंदू समय हिंदू धर्म को और उनकी शिक्षायंदी अलग-अलग तरीके से ठी गौत्व बुःद्ध वच्वोंने चौन में अपने घर को छोड दिया तो फाइंड विज्डम गुद्धि की खाउज करने के लिए बौद्धि की खौज करने के लिए लिए अपने घर को छोड़ दिया था at last और अंति में क्या हुआ after 10 years of meditation यानि के बहुत सारे सालों का ध्यान करने के बाद under a tree near बोद गया बच्चों बोद गया में बोद गया एक जंगे का नाम है महापर एक ट्री के पेड़ के नीचे बैठ कर बहुत सालों तक इनोंने ध्यान के इंदरित किया ठीक है he attended enlightenment और महापर क्या हुआ उन्हें आत्म ज्यान की प्राप्ति और प्रिंस जिधार्थ बिकम दा बोद और वे क्या बन गया प्रिंस सिधार्थ से क्या बन गया बोद महात्मा बोद यानिके बन गया है वहाँ पर उन्हें कहीं सालों तक पेड़ के निचे ध्यान के इंद्रित किया बच्चों और वहाँ पर उन्हें आत्म ज्यान की प्राप्ती हुई ठीक है दा एट फोल्ड पाथ एंड राइट व्यू उनके जो विचारक थे वो क्या थे वो सिखा थे पर फोल्ड पाथ यानिके सही से विचारक रखना दा राइट व्यू राइट व्यू राइट इस्पीच यानिके सही से बोलना एक दूसरे के साथ राइट एक्षन सही करियाए करना सही कारे करना राइट लेविंग सही से रहना राइट एक्ष़र्ड सबसे राइट एक्षर्ड करना मतलब किसी को भी सहनभूती पूरग कारे करना एक राइट मैंड कुल्र निया राइट सेंके अपने मन में मनुभाव रखना ओके बचो फिफोर्ट दा प्यूपल उन्होंने लोगों को सिखाया तो भी टोलरेंट उन्होंने टोलरेंट यानिके शहिश्णों एंड नौन वाइलेंस और अहिंसा का मतलब किसी की हिंसा किसी को मारना नहीं ये पार्ट सिखाया किंग अशोक राजा जो अशोक थे help to spare उन्होंने उनकी help की इसपेर मतलब फैलाने में बोधिस्म बोधिस्म को बोध धर्म को फैलाने में इन अधर कंट्रीज अलग कंट्रीज में बोध धर्म को फैलाने के लिए उन्होंने जो राज अशोक थे उन्होंने किसकी महात्मा बुद्ध की सहयता की जैसे कौन कौन से देश में फैलाया श्री लंका में जापान में नैपाल में थाइलैंड में चाइना में आज बोत धर्म को इन देशों में माना जाता है फिर आगे है महावीरा महावीर कौन थे अनादर प्रिंस वो अलग से प्रिंस ते राज कुमार थे फाउंड़ ओफ जैन धर्म की जो फाउंडर माने जाते हैं जैन धर्म के खोज करता जो माने जाते हैं वो कौन है बच्चो महावीर सौमी है जो जैन धन को मानते है फोलो करते है आरकॉल जैन उनको क्या कहा जाता है बच्चो जैन कहा जाता है महाविर थोट जो महाविर स्वामी थे वो सोचते थे प्यूपल डेट दे शूड नॉट हर्ट और किल एनि लिविंग बिंग जो लोग है उन्हों कभी किसी को भी हर्ट नहीं करना चाहिए दुखी नहीं करना चाहिए और नहीं किसी की जान लेने चाहिए किसी को मारना चाहिए फिर आगे है the followers of Jesus Christ, जो Jesus Christ को, इसा मसी को follow करते थे, जो लोग इसा मसी को मानते थे, are called Christians, उनको क्या कहा जाता है, the Christian कहा गया, Jesus Christ, जो Jesus Christ थे, यानि कि इसा मसी थे, was born in Bethlehem, उनको जनम कहा हुआ था, Bethlehem हुआ था, in 4 BC, 4 BC से पहले, Christianity, इसाई धर्म has a large number of followers, जो Christianity थे, यानि कि इसाई धर्म था, उसको मानने वाले बड़ी संख्या में followers थे, इन इंडिया भारत में, it was spared, it मतलब यह है, was मतलब था, by S.T. Thomas in India, S.T. Thomas के जर्ये, भारत में, जर्यलिस्म, जर्यलिस्म यानि कि जर्यलिस्म बचों यह है, इसको बोला जाता है, यरुशलम, क्या बोला जाता है, यरुशलम, the place where Christ lived, जहां पे इसा मसी रहते थे, and prisoner, और उपदेश देती थे, is considered to be scared, इसको फैलाया, और वहाँ प बताये जाते हैं, प्यूबल, मतलब, वो कहते थे, लोगों को moral stories, नैतिक कहानिये सुनाते थे, called parables, जिनको क्या कहा जाता था, दरस्टांत, यानिके parables, मतलब, दरस्टांत कहा जाता था, his disciplines, जो उनके discipline थे, यानिके जो उनके नुभावों थे, call him the son of good, वो कहे जाते थे, भारत, मतलब, भगवान के बेटे कहे जाते थे, Christ wanted, जो Christ say, वो चाते थे, to bring peace on earth, मतलब, धरती पर, सांती लाना चाते थे, his followers card, called his apostles, जो उनके followers थे, यानिके उनको मानते थे, वो कहे जाते थे, प्रचारा कहे जाते थे, प्रचेड, his teachings, जो अपनी सिक्षा के लिए उपदेश देते थे, called to the entire human race, जो भारत की, मतलब, माना आपके interest में जाते थे, the Bible is the holy book of Christianity, Christians, जो Christian की पवित्र बुक थी, वो कौन से थे, Bible थे, the followers to Islam, जो Islam धर्म को मानने वाले थे, who are called Muslims, उनको क्या का जाता था, बच्चो, Muslim का जाता था, are found all over the India, जो पूरे भारत में फैले हुए थे, they follow the religions, teachings, वो follow करते थे, धर्म को, कौन से धर्म को, teachings of Muhammad, यानि के मुहमद के बारे में सिखाते थे, the prophet of Islam, जो की Islam धर्म के करता धर्ता थे, यानि के Islam धर्म के सबसे बड़ा नईता थे, the message of Allah, जो Allah तक message पुचाते the God that were received by Prophet Muhammad were recorded in the Quran, जो की Prophet Muhammad के, जो भी recorded किये गए है, वो किस में कह गए है, कुरान में, जो कुरान के है, बच्चों, holy book, यानि के पवित्र पुस्तक है, किसकी Muslims की, Muslims pray, जो Muslims हैं, वो pray, यानि के नमाज करते हैं, five times, five बार, एक दिन में, they fast for a month, यानि के रोजा के जिसे बोलते हैं, रोजा रखते हैं, एक महीने का, ड्यूरिंग रमजान, रमजान के समय, and celebrate Eid, और Eid को celebrate करते है, Eid को मनाते है, each year, यानि कि पर्टेक वर्स, thousands of Muslims visit मक्का, हजारों की संख्य में, जो Muslim Muslim लोग हैं, वो यात्रा करते हैं, कहां कि मक्का की, मक्का की यात्रा, उनके यहां ब जनम भूमी हैं, साओधी अरब, कहां पर हैं, साओधी अरब में, मक्का एक जनगह का नाम है, साओधी अरब की जनगह दो, महां की जनम भूमी है, किसकी मुम्मत की, और महां की यात्रा करना बहुत शूब माना जाता है, इनके यहां पर, this playground is called Haj, जो उनके playground होते हैं, उनको प्यार का मैसिज फ्यलाने में यह जो सूफी हैं इनका बहुचाद है योगदाने ओके बचो फिर आगे बात करते हैं गुरुरु नाना कौन थे बचो वास्टा फाउंडर ओफ सिख इसम सिख धरम की खोज करता कौन है बचो गुरु नाना नहीं सिख धरम के खोज किया है सिख़् है वह क्या पहंते हैं इक स्टेल का कड़ा पहनते हैं जिसे कढ़ा-कआजाता है राव हात that key there is only one God वे विश्वास करते थे कि केवल एक भगवान है and जो people have given him different names और जो लोग हैं उन्होंने उसको अलग-अलग नाम दिया है he rejected वो मना करते थे distractions यानि कि भेदभाव करना between के बीच में man and woman लोगों इस्री और पुरूस के बीच में बेदभाव करने से मना करते थे by cred or caste किसी भी चीज में जाती के पक्ष में या कैसे भी लिंक के पक्ष में हाथ चीज में वो से मना करते थे rejected करते थे he thought people वे लोगों को सिखाना चाते थे to importance of hard work वे सिखाना चाते थे मतलब लोगों को क्या इंपोर्टेंस महत्ता किस चीज की hard work के यानि के hard work करने की क्या महत्ता है honesty इमानदारी and sharing share करना यानि के चीजों को एक दूसरे का शाथ share करना ये कौन सिखाते थे गुरू नारक सिखाते थे the guru grant side बचो याद रखेंगे is there holy book उनकी पवित्र बुक कौन सी है guru grant sahib है it contains a collection of humans जिसमें बहुत सारे humans का collection है इखटा किया गया है it is called the आधी गरंत इसको आधी गरंत भी कहा जाता है फिर आगे बात करते है joristralism joristralism होता है बच्चो वैदिक धर्म is the one of the oldest religion यह भी एक बहुत पुराना धर्म है joristralism joristralism was the founder of joristralism यानि कि जो वैदिक धर्म है उसके जो खोज करता है उनके जो खोज की है किसने की है वो joristralism ने की है his religion जो उनका धर्म है was not based on super-restriction यानि कि जो उनका धर्म है वो based नहीं था किस चीज का surprise stations यानि कि अंदविश्वास को माना rituals of his time उस time पे जो अंदविश्वास चल रहे थे उनको नहीं मानता था instead हाला कि बाद में क्या हुआ it thought विस होसते थे people how to lead a god यानि कि जो लोग है वो भगवान को कैसे लेड करते है मतलब भगवान को कैसा मानते है और उसके जो बनाए गए rules है उनको कैसे follow करते है with the help of wisdom अपनी बुद्धी के साथ यानि कि भगवान ने तो रूल बना दिया अब हर एक व्यक्ति अपनी बुद्धी के अनुसार सोचेगा कि उसने क्या बताया गया truth सच्छाई के साथ उन्हें कितना मानते है light and godness और भगवान के कितरा कूजा करते है the people who practiced जो लोग थे वो वेडिक धर्म को मानते थे are called parcian उनको क्या का जाता था पार्सी का जाता था भारत में their holy book holy book ती वेडिक धर्म के लोगों की holy book ती वो कौन सी थी gender avista आगे हैं बच्चो social reformers यानि के सामाजिक सुधारक the social reformers of India जो भारत के सामाजिक सुधारक है have thought वो विचार रखते हैं people to give up social evils यानि के लोगों को किस चीज की शिक्षा देना चाते हैं कि छोड़ देने की क्या social evils जो भी उनके अंदर सामाजिक बुराईया हैं उनको छोड़ने की super situations यानि के अंधविश्वास को त्यागने की respect human beings जो भी respect करने का आदर करने का human beings यानि के जो मानव है एक दूसरे की respect करने के लिए and live together और साथ साथ रहने के लिए जो भी सामाजिक सुधारा के हैं बच्चो वो हमें ही सब शिक्षाएं देते हैं कबीर, मीरबाई और तुलसिदास इनके नाम आपने सुने होंगे वर्सेंट जो संत कहे जाते हैं और भक्ती मुमेंट भक्ती आंदोलन के संत कहे जाते हैं दे थोट वे सोसते हैं सिखाते हैं प्यूपल लोगों को लोगों को सिखाते हैं अबाउट ब्रदर हूट भाईचारे की भावना सिखाते हैं लाटी पत सिंखाते हैं और समान ताइम कैसे रखने क्यों सबांगे leaning और समानगfight headed तिलसिदा सो स्टाइश संध कभिया है उन्हें था भाइश होज़ाया है उन्हें एक conferred aware, sisters और जो सिखाता है केहाटए रहना जो उनके लिखे गए है उन्हें कहा जाता है दोहास में उन्हें वाली बतने बताई हैं मेरा बाई कंपोस्ट सोंग्स जो मेरा बाई उन्होंने बहुत सारे कंपोस्ट किया है सोंग्स को को पद जोने पद कहा जाता है इन प्रेस ओफ गिर्धर गोपाल गिर्धर गोपाल यानिके श्री किष्ण की परसंद समय उन्होंने जो चीजें लिखी हैं उनको प स्वामी विवेकनन्द वास्था राम किशन मिशन की विवेकनन्द इंट्रोडक्ट योगा की इन उरोप में एंड अमेरिका में स्वामी दल्यानन सरस्वती founded the आरे समाज, स्वामी दल्यानन सरस्वती ने किसकी खोज किया आरे समाज की, राजा राम मोहनरोय was the founder of ब्रहम समाज, राजा राम मोहनरोय ने किसकी खोज किया बच्चो ब्रहम समाज की, he walked hard वेब हो जड़े hard work करते थे to get the practice of sati oblige, उन्होंने ब पतनी होती थी उसको जिंदा जला दिया जाता था इसको कहा जाता था बच्चों सती प्रथा इसके जो इसको जो मना किया यानि कि जो इसको भारत में बंद किया वो किसने किया है राजराम मोहन राए ने चीके बच्चों विनाबा भावे the message of non-violence, जो इनोब भावेती उनोंने message को फरलाया, कोन से वाले non-violence, यानि कि अहिंशा के message को and human rights और जो मानाव अधिकार है उनको फरलाया, भाबा आम्टे जो बाबा आम्टे हैं, वक्ट टू help पीवर जो पूर लोगों की help करते थे, जो मार, आम्टे थे प्यूपल सफ्रिंग्स फ्रों लेपरोसी जिनके पास पैसा नहीं था या कोई बिमार था उनकी बहुत जादा हेल्प करते थे बाबा आम्टे इश्वर्चंद्र विद्या सागर इस्टूड फॉर्ड अप्लिमेंट ओफ दी ऑफ दा स्टेटस ओफ हुमन इंडि मतलब किस तरह अपने को महत्त इस्थान रखती हैं भारत में वो इन्होंने बताया पर्टिकुलरी इन बंगाल बंगाल में बहुत जाद है ही इंट्रोडक्ट दा प्रैक्टिस ओफ विड़ो रिमेरिज उन्होंने इंट्रोडक्ट किया यानिके खोज की और मतलब पालन कर प्रैक्टिस की और विड़ो रिमेरिज यानिके जो विद्वा पुनहर विवा विद्वा पुनहर विवा की जो विद्वा पुनहर विवा की जो स्थापना की वह भी किसने की थी बच्चों इन्होंने ही किती शवर्चंद विध्या सागर ने ओके बच्चों यानिके जिस झाल झाल